तो नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू आपके YouTube channel M ninety seven study में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों। जैसा कि आप सभी को पता ही है कि इस चैनल के माध्यम से डेली ITI Polytechnic और पारा मेडिकल का VVI question provide हम कराते आ रहे हैं। उससे पहले आप सभी को एक इन्फॉर्मेशन दे देना चाहते हैं दोस्तों कि आप सभी के बीच जो प्रीवियस ईयर का जो एग्जाम हुआ था ITI Polytechnic का, उसका जो आंसर की है उसके साथ पीडीएफ के साथ हम आपको मॉडल सेट के साथ इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कर देंगे। उससे पहले आप सभी को बता दें दोस्तों कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लें, जिससे ITI Polytechnic और पारा मेडिकल से संबंधित जितने सारे न्यू वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। साथ ही साथ एक और बात बता देना चाहते हैं दोस्तों कि अब तक मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो हम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ पे जाकर के टोटल वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, निम्न में से किस धातु का गलनांक इतना कम है कि वह हाथ में ही पिघल जाती है? कौन सा धातु का गलनांक सबसे कम है जो हाथ में पिघल जाता है दोस्तों? वह है गैलियम। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर जाएगा। यही गैलियम एक धातु है जिसको हाथ में ही पिघल जाता है, मतलब हाथ में रखते हैं तो वो पिघल जाता है। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। दूसरा नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ बहुत कठोर और बहुत तन्य है? कौन सा पदार्थ बहुत कठोर और बहुत तन्य है दोस्तों? यह पदार्थ है टंगस्टन। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है टंगस्टन। चलिए आगे देख लेते हैं। तीसरा नंबर प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सी धातु रोशनी के बल्बों के फिलामेंट के रूप में प्रयुक्त होती है? कौन सी धातु होती है दोस्तों? वह धातु का नाम है टंगस्टन। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर जाएगा। जो बल्ब के फिलामेंट जो होता है वही क्या चीज़ का होता है? टंगस्टन का। चलिए आगे देख लेते हैं। चौथा नंबर प्रश्न, सफ़ेद स्वर्ण के नाम से जाना जाता है। अभी तक हमने सुना था काला हीरा के नाम से कोयला जाना जाता है, तो सफ़ेद स्वर्ण के नाम से किससे जाना जाता है दोस्तों? तो सफ़ेद स्वर्ण के नाम से प्लेटिनम जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लेटिनम। चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों। पांचवा नंबर प्रश्न है दोस्तों, वायुयान निर्माण में कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? कौन सी धातु प्रयुक्त होती है दोस्तों? तो यह प्रयुक्त होती है पैलेडियम। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है पैलेडियम। चलिए आगे देख लेते हैं। छठा नंबर प्रश्न दोस्तों, एडम उत्प्रेरक के नाम से जाना जाता है। कौन जाना जाता है एडम उत्प्रेरक के नाम से? यह जाना जाता है प्लेटिनम। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है प्लेटिनम। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। सातवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है? जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है वह कौन सी धातु है? वह धातु गैलियम है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है गैलियम। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। आठवां नंबर प्रश्न है, इलेक्ट्रिक बल्ब में फिलामेंट बना होता है।
इलेक्ट्रिक बल्ब में जो फिलामेंट जो टंगस्टन होता है बना, वह किस चीज़ का बना होता है? तो वह बना होता है टंगस्टन का। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इलेक्ट्रिक बल्ब में फिलामेंट बना होता है टंगस्टन का। इसका right answer option number A हो जाएगा। नौवां नंबर प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान स्थित डेगाना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? राजस्थान स्थित डेगाना जो है वह किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? तो वह प्रसिद्ध है टंगस्टन के लिए। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यही जो राजस्थान में डेगाना एक जिला का नाम है, वहाँ टंगस्टन का उत्पादक सबसे ज़्यादा है। इसका right answer option number A हो जाएगा टंगस्टन। दस नंबर प्रश्न है दोस्तों, प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में भी पाया जाता है। प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में भी पाया जाता है कौन सा धातु? तो वह धातु है सोना, चांदी, तांबा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। चलिए आगे देख लेते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे भविष्य की धातु कहते हैं? फ्यूचर का धातु किसे कहते हैं दोस्तों? भविष्य का धातु, तो वे धातु का नाम है टाइटेनियम। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, टाइटेनियम ही भविष्य का धातु है। चलिए आगे देख लेते हैं। बारह नंबर प्रश्न, लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम है। लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम क्या है? तो लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम लिथार्ज है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा लिथार्ज। चलिए आगे देख लेते हैं। तेरह नंबर प्रश्न, लेड पाइप पीने के जल को ले जाने के लिए उचित नहीं है क्योंकि, क्योंकि क्या होता है, ये वायु मिश्रित पानी के साथ घुलकर विषैले लेड हाइड्रोक्साइड को उत्पन्न करते हैं, इसीलिए उपयुक्त उचित नहीं है। इसका right answer option number A इसका हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। चौदह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक अस्थायी तत्व है? कौन सर्वाधिक स्थायी तत्व है? तो इनमें से जो सर्वाधिक अस्थायी तत्व है सीसा है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न दोस्तों, सीसा का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? किस अयस्क से किया जाता है सीसा का? तो यह किया जाता है गैलेना से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है गैलेना। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। छठा नंबर प्रश्न है, संचायक बैटरियों में निम्न में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? सीसा का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा सीसा का। चलिए आगे देख लेते हैं। सत्रह नंबर प्रश्न है, वाहनों में पेट्रोल के जलने से निम्न धातु वायु को प्रदूषित करती है, वह धातु कौन सा है? तो वह धातु का जो नाम है दोस्तों लेड है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है लेड। चलिए आगे देख लेते हैं। अट्ठारह नंबर प्रश्न है, गैलेना का रासायनिक नाम है।
गैलेना का रासायनिक नाम क्या है? लेड सल्फाइड है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। गैलेना का रासायनिक नाम लेड सल्फाइड। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। उन्नीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु इस्पात के बराबर मजबूत किंतु भार में उनकी उसकी आधी होती है? धातु इस्पात के बराबर मजबूत किंतु भार में उसकी आधी होती है, कौन सी धातु है दोस्तों? तो वो धातु है आपका टाइटेनियम। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा टाइटेनियम। चलिए आगे देख लेते हैं। बीस नंबर प्रश्न है, कैडमियम प्रदूषण किससे संबंधित है? कैडमियम प्रदूषण किससे संबंधित है? यह संबंधित है tie tie itai itai. Option number C इसका राइट आंसर है इटाई इटाई। चलिए आगे देख लेते हैं। इक्कीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, रासायनिक रूप से सिंदूर है। रासायनिक रूप से सिंदूर क्या है दोस्तों? यह है रासायनिक रूप से क्या है? Mercury sulphide. Option number D इसका राइट आंसर है मरकरी सल्फाइड। चलिए आगे देख लेते हैं। बाईस नंबर प्रश्न है दोस्तों, फ्लोरोसेंट ट्यूब में सर्वाधिक सामान्य रूप से प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है। कौन सा पदार्थ है? यह पदार्थ है मरकरी वेपर व आर्गन। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा मरकरी वेपर व आर्गन। चलिए आगे देख लेते हैं। तेईस नंबर प्रश्न है, पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता है। इसकी विशेषता क्या है? इसकी विशेषता उच्च संचालन शक्ति है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर उच्च संचालन शक्ति। चलिए आगे देख लेते हैं। चौबीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित मिश्र धातुओं में से किसे अम्लराज कहते हैं? सॉरी, अमलगम कहते हैं। किसे अमलगम कहते हैं दोस्तों? यह कहते हैं पारा और जस्ता को अमलगम कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा पारा जस्ता। चलिए आगे देख लेते हैं। पच्चीस नंबर प्रश्न है, क्विक सिल्वर के नाम से जाना जाता है। क्विक सिल्वर के नाम से किसे जाना जाता है? मरकरी को। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर आएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, जिससे बहुत सारे ढेर वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपका पास पहुँचे। थैंक यू दोस्तों।